नमस्कार किसान भाइयों, अभिमन्यु एग्री बिजनेस के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आलू की फसल में पहली टॉप ड्रेसिंग में क्या क्या डालें। आलू की फसल में अंकुरण होने के बाद शुरुआती growth के लिए कौन-कौन से पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है और हमें किस मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। आलू की फसल में पूर्णतया अंकुरण होने के बाद 30 से 35 दिन की अवस्था में पहली टॉप ड्रेसिंग करने का सबसे उपयुक्त समय होता है। आलू की शुरुआती growth जितनी अच्छी होगी, जड़ों का विकास अच्छा होगा, पौधों में कल्ले अधिक बनेंगे और तना मोटा मजबूत बनेगा, उस पौधे में ज़्यादा ट्यूबर की संख्या बनेगी और उससे उतना ही अच्छा उत्पादन प्राप्त किया जा सकता। और यदि पौधा मजबूत और स्वस्थ होगा तो पौधों में बीमारियां व कीटों का प्रकोप भी कम होगा। आलू की फसल में पहली टॉप ड्रेसिंग में हमें क्या-क्या प्रयोग करना चाहिए, इसमें यह विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है कि आलू के लिए आवश्यक सभी तरह के पोषक तत्वों का समावेश हो सके ताकि शुरुआती growth अच्छी हो सके। इसमें हमें प्रयोग करना है अभिमन्यु टोटल 5 से 10 केजी। अभिमन्यु टोटल एक कार्बनिक उत्पाद है जिसमें amino acid, humic acid, fulvic acid एवं नाइट्रोबेंजीन पाया जाता है। इसके प्रयोग से फसलों में कल्ले व शाखाएं बहुत तेजी से बनते हैं और पौधे का बहुत तेजी से growth होता है। और इसमें दूसरा हमें प्रयोग करना है अभिमन्यु प्लांट फूड, 5 केजी मात्रा लेनी है। यह एक सूक्ष्म पोषक तत्वों का मिश्रण होता है जो पौधों के विभिन्न क्रियाओं के लिए आवश्यक होता है। तीसरा हमें इसमें प्रयोग करना है अभिमन्यु डायमंड, जिसकी 500 ग्राम मात्रा प्रयोग करना है। यह पौधे के जड़ों के विकास में बहुत ही अच्छा काम करता है। और इसके साथ में एक आखिरी प्रोडक्ट अभिमन्यु रूट ग्रो, जिसकी 5 केजी मात्रा प्रयोग करना है। यह वैस्कुलर आर वैस्कुलर माइकोराइजा होता है जो पौधों में व्हाइट रूट्स का growth करता है, जिससे पौधे मिट्टी से ज़्यादा पोषक तत्वों का अवशोषण कर पाते हैं और मिट्टी में उपलब्ध पोषक तत्वों को सॉल्व करने में भी यह सहायक होता है, जिससे पौधे मिट्टी से ज़्यादा से ज़्यादा पोषक तत्वों का अवशोषण कर पाते हैं और यह मिट्टी को मुलायम भी बनाता है, जिससे जड़ों का विकास अच्छी तरह से हो। इन सभी उत्पादों को 25 से 30 केजी यूरिया के साथ मिलाकर प्रति एकड़ के आधार पर प्रयोग करना है। आलू में यदि बुआई के 30 से 35 दिनों के बाद में इस टॉप ड्रेसिंग का प्रयोग करते हैं तो आलू की फसल में शुरुआती growth और जड़ों का विकास बहुत ही तेजी से होगा। यह आलू के लिए कंप्लीट टॉप ड्रेसिंग होता है, इसमें सभी पोषक तत्वों का समावेश है, जिससे आलू का अच्छा उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक व शेयर कर दें। धन्यवाद।